सभी साथियों को राम राम, नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप भी आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। जो भी बच्चा CRPF constable technical and tradesman की भर्ती में रिजल्ट एंड आगे के प्रोसेस का वेट कर रहा है, उन सभी के लिए गुड न्यूज़ यहाँ पे आ चुकी है, क्योंकि इसके लिए ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है कि कब से आपका फिजिकल होना है, कंप्लीट टेस्ट होगा और कब मेडिकल होगा। ईच एंड एवरी थिंग इस वीडियो में आप सभी को क्लियर हो जाएगा। आपके रिजल्ट, फिजिकल वगैरह के हर एक चीज़ के बारे में तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से ज़रूर देख लेना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं, पूरी जानकारी आप सभी को देते हैं। देखो, आप सभी को जो नोटिस में देखने दिखाने वाला हूँ वो नोटिस कहाँ से मिलेगा वो भी आप सभी को सारी जानकारी, सारी चीज़ें मैं बता दूंगा। तो मेडिक दो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही कहा था कि CRPF head को हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री में जो चीज़ें हुई थी ट्रेडमैन्स में देखने के लिए मिलेगी और फाइनली वही आप सभी के सामने यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नोटिस सीआरपीएफ की तरफ से जारी किया गया है। डेट 14 मई 2024 को नोटिस है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि recruitment of constable technical and trades ministry, यहाँ पे देखेंगे कि retailment medical officer requirement medical officer for the conducting DME and RME, इसके डिटेल दे दे रखी है, यहाँ पे दे रखी है। एक मिनट में कलर चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो ये चीज़ें दे रखी है, medical officer for the conducting DME। साथ ही में अगर यहाँ पे देखेंगे तो साथ ही में मगर यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो CRPF mention that the PST और पीईटी टेस्ट एंड ये यहाँ पे देखेंगे तो टेस्ट बेस्ट Test D B D M E आप M E of the short listed of candidate is proposal to be conducting from second week of second June. देखो second week of second June, मैं दोबारा से लिख देता हूँ यहाँ पे, जो आपका फिजिकल है वो कंडक्ट किया जाएगा second week of the June 2024। Okay, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे आप सभी को बता देंगे, यहाँ पे सारी चीज़ें एक साथ आपकी कंडक्ट होंगी। जैसे चाहे आपका फिजिकल हो या पीएसटी हो, पीईटी हो, हो या डीबी हो, आपका डीएमई और एमई, आरएमई हो गया। तो सारी चीज़ें आपकी, जैसे कि आपकी, आपकी पीएसटी हो, पीईटी हो, डीवी हो, सारी चीज़ एक दिन में, वन डे में यहाँ पे कंडक्ट करवाई जाएंगी। ठीक है, अब हर एक चीज़ एक ही यहाँ पर होने वाली है। जैसा कि आपने CRPF head constable ministry में देखा था, सेम उसी प्रकार यहाँ पे ईच एंड एवरीथिंग जो प्रोसेस होगा वो एक ही साथ होगा। और ये चीज़ें मैंने आपको सभी को पहले ही बता दी थी कि CRPF, पीएफ टेक्निकल और ट्रेडमैन में आपको सेम चीज़ देखने के लिए मिलेगी। एक साथ आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि डेट एकदम से क्लियर यहाँ पर सभी को हो चुकी है। Second week of the June में यहाँ सभी का यहाँ पे सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब आप इसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकते हैं। मैंने आप सभी को पहले ही कहा था कि जो बच्चा तैयार ही कर रहा है केवल वही बच्चा सिलेक्शन लेगा, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे बहुत बढ़िया है। और ये नोटिस यहाँ पे, अ, डीएमई सेंटर जो हैं उनके लिए भी जो लेडीज़ मेडिकल ऑफिसर हैं उनकी डिटेल दे रखी है, ये दे रखी है यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पर एक मिनट, ये लेडीज़ मेडिकल सेंटर की डिटेल दे रखी है। Ladies medical centre officer, medical officer होंगी, उनकी डिटेल दे रखी है, यानी कि यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर रहेंगे।
कितनी रिक्रूटमेंट है डीएमई के लिए, ये यहाँ पे दे रखी है कि कितनी रिक्रूटमेंट है एक डीएमई सेंटर के लिए। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दे रखी है। के लिए डिटेल मेडिकल सेंटर के लिए उसकी डिटेल यहाँ पर दे रख दी गई है। साथ ही यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेंटर देख देख सकते हो कि रिक्रूटमेंट सेंटर कितने होंगे और कौन-कौन से सेंटर में कितनी कितनी वैकेंसी मेडिकल ऑफिसर होंगे, उनकी डिटेल यहाँ पर मांगी गई है कि इतने मेडिकल ऑफिसर की ज़रूरत है। यानी कि आप, आप ऐसे समझ लो second week of the June की अगर यहाँ पे बात चल रही है तो आप सभी के पास एक महीने का समय बचा है आपके फिजिकल में स्टार्ट होने में। और फिर आप ये मान सकते हैं कि अगर यहाँ पे बात करें कि रिज़ल्ट कब तक जारी होगा तो किसी भी समय या किसी भी दिन आपका रिज़ल्ट जारी हो सकता है। और ये कम से कम समय दे देने के चक्कर में ही ही जो आपको रिज़ल्ट होगा वो थोड़ा सा लेट देंगे, जिससे कि आपको और कम समय मिल पाए पीएसटी और पीईटी की तैयारी करने के लिए, जिससे कि आसानी हो कि कम आपकी मेरिट जाए। और यहाँ चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। पहली बार जो ट्रेडमैन यहाँ पे पहले से ही आपकी मेरिट कम जानी है। दूसरी बात है कि पीएसटी एंड पीईटी में बच्चा लाइन लगा के यहाँ पे फेल होने वाला है। तो आप ऐसा समझ लोगे, देखो लगभग हो सकता है कि दो तारीख तक आपका जो रिजल्ट है होगा वो भी अनाउंस हो जाएगा। अब देखो सेकंड ऑफ द वीक यानी कि इस, इस महीने आपका रिजल्ट जारी होने का अनुमान लगाया जा रहा है। Second week of the June यानी कि ऐसा मान के चलो कि लगभग आपका मिड जून में आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा। ये चीज़ें कंफर्म है, सारी चीज़ें एक साथ होंगी। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फिजिकल की तैयारी करना चाहते हैं, उन सभी के लिए बता दूं कि हमारे फिजिकल बैच यहाँ पे चल रहा है। तो अगर आपको CRPF tradesman के लिए फिजिकल की तैयारी करनी है तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। केवल फिजिकल से रिलेटेड ही जानकारी आपको इस नंबर पे मिलेगी, क्योंकि ये जो नंबर रहता है वो फिजिकल एकेडमी का ही नंबर है। तो वहाँ का बंदा आपको कट ऑफ या किसी अन्य चीज़ें के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं करा पाएगा। अगर वो जानकारी देता भी है तो उसे ज़्यादा ट्रस्ट करना मत, क्योंकि इस उस बंदे को इतनी ज़्यादा नॉलेज उसके बारे में नहीं है। जो भी नंबर कॉल आपको पिक करेगा वो केवल आपको फिजिकल के बारे में ही बता सकेगा। और जो आपको जो नंबर है फिजिकल एकेडमी का, वो आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप में लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप ये फिजिकल एकेडमी का नंबर ले सकते हो। फिजिकल के बारे में बता पाएंगे फिजिकल एकेडमी क्या है, तो फिजिकल एकेडमी से रिलेटेड आपको सारी जानकारी देने के लिए इस नंबर पे मिल जाएंगी। तो ये जो नंबर है फिजिकल एकेडमी का, वो मैं आपको यहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूँगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है। जो मथुरा उत्तर प्रदेश में अपनी एकेडमी है, ये वहाँ पे आके अपनी तैयारी फिजिकल की तैयारी कर सकते हैं, जिससे कि आराम से आपका फिजिकल क्वालिफाई हो जाएगा। क्योंकि आपके पास बहुत बहुत ज़्यादा समय नहीं है, जितना समय है बहुत ही बहुमूल्य है। क्योंकि आपकी जो कट ऑफ आप लेने देख लेना कि कट ऑफ जो जाएगी वो भी इतिहास रच देगी। इससे पहले कि बी एस एफ ट्रेडमैन की आपकी कट ऑफ देख ही ली थी। हेड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की आप ऑलरेडी देख चुके दे ही चुके हो कि क्या हालत आपसे हुई थी। वही चीज़ें दोबारा से यहाँ पे रिपीट होने जा रही है। तो बच्चा समझदार है और डिसिप्लिन में है, वो अच्छी तरीके से सिंसियर है, जो अच्छे तरीके से करेगा। क्योंकि नोटिस वगैरह ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पे आप सभी के लिए सारी चीज़ें क्लियर कर दी है। और आप सभी को शायद याद होगा कि लगभग एक महीने पहले ही मैंने आप सभी को बता दिया था कि जो भी टाइम है वो इलेक्शन तक का ही टाइम है। इलेक्शन ख़त्म, उसके बाद समझ लो कि भर्ती की एक ही झटके में निपटा देंगे। और इस तरह ते, इसी तैयारी में ये लगे हुए हैं और वही चीज़ आपको देखने के लिए मिल रही है। साथ ही एस एल सी का भी फिजिकल होने वाला है, S S S S C G D का भी फिजिकल होने वाला है। S S C G D I think I T B P को इस वजह से नोटिस नोडल फोर्स बनाया गया, क्योंकि ये अपनी भर्ती को कंप्लीट करवाएंगे। तो भाई बिना टाइम वेस्ट किए अभी से फिजिकल की तैयारी में लग जाई जाओ। अगर फिजिकल बैच ज्वाइन करना है तो इस नंबर पे कॉल करो। तो अब आपको फिजिकल बैच ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे दूंगा। और ये जो सामने आपको नोटिस दिख रहा है, इस नोटिस को अगर आप ले लेना चाहते हो तो हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे जाके इस नोटिस को आप डाउनलोड कर पाओगे। तो ये नोटिस डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.